आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solutions पाओ। Download now.
Question है find the value of nine to the power one upon three into nine to the power one upon nine into nine to the power one upon twenty seven into nine to the power one upon eighty one. ये जो पूरा है इसकी वैल्यू को हमें बताना है, वैल्यू क्या आएगी सॉल्व करने के बाद से। तो ये जो दिया हुआ है वो ये है नाइन और इस पे power one by three into nine, फिर इस पे power one by nine into nine, इस पे power one by twenty seven into nine, इस पे power one upon eighty one. अब ये हमें पता है कि बेस सेम है तो पावर जो है उनका आपस में सम हो जाता है, यानी ये हो जाएगा नाइन और इस पे power one upon three plus one upon nine plus one upon twenty seven plus one upon eighty one equal to. अब ऊपर हम देख रहे हैं कि ये जो है one upon one upon three plus one upon nine plus one upon twenty seven plus one upon eighty one, ये एक जीपी बन रहा है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं कि नाइन टू द पावर यहाँ जो ब्रैकेट में लिखा जाना है इसको कैलकुलेट करते हैं, यानी कि हम अब कैलकुलेट करने जा रहे हैं one by three plus one by nine plus one by twenty seven plus one upon eighty one इसको। तो ये हो जाएगा one by three plus one by nine को हम लिख सकते हैं वन बाई थ्री का square plus one upon twenty seven को लिख सकते हैं वन बाई थ्री का cube plus one by eighty one को लिख सकते हैं वन बाई थ्री पे पावर फोर। अब हम देख रहे हैं कि इसमें फर्स्ट टर्म जो है वो वन बाई थ्री है और जो कॉमन रेशियो है वो भी वन बाई थ्री है। तो इस जीपी में जो फर्स्ट टर्म ए है वो वन बाई थ्री है और जो कॉमन रेशियो आर है वो भी वन बाई थ्री है। सम का फॉर्मूला होता है एस एन, एन टर्म्स का अगर सम करें तो equal to A into one minus R to the power N upon one minus R. अब यहाँ पे एन जो है वो फोर है क्योंकि फोर टर्म्स हैं जिनका हम सम करने जा रहे हैं। तो S four equal to A, A है one by three into one minus R, R है वन बाई थ्री और इस पे पावर एन यानी कि power four, one by three पे पावर फोर यानी one upon eighty one upon one minus R यानी कि one minus one by three. अब ये हुआ वन बाई थ्री 81 को 1 में मल्टीप्लाई करेंगे तो 81 माइनस वन एटी अपॉन 81 ऊपर रह गया और नीचे 1 में से 1 बाई थ्री घटाएंगे two by three, two by three divide में है, मल्टीप्लाई में हो जाएगा इन्वर्स होके, तो one by three into three by two ये इन्वर्स हो गया टू बाई थ्री और into eighty upon eighty one, three से थ्री कैंसिल आउट हुआ, टू से जो है एटी फोर्टी टाइम्स में, तो ये रह गया S four equal to forty upon eighty one. तो एस फोर हमने फाइंड आउट कर लिया। अब इसकी वैल्यू को हम ले जाके रख देते हैं वापस से फोर्टी अपॉन एटी वन, तो ये हमने सम कर लिया है और ये फोर्टी अपॉन एटी वन है, तो ये वैल्यू आएगी। और ये वैल्यू हम देखते हैं कि कौन से ऑप्शन में है और ये किसी ऑप्शन में नहीं है, इसलिए जो नन ऑफ दीज है वो करेक्ट है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।